महोदी गाउं में रामनामी जुलूस को लेकर हुआ बावाल हुवी आग जननी के साथ साथ पुलिस परसासन की गाड़ियों की तोड़ फोड लाठी चार्च बलकागाउं परखन के महोदी गाउं में 40 वर्सों से रुकार रामनामी का जुलूस आज अस्टामी के दिन बिना परसासन की देखरेक में सांती पुर्वक निकाल कर सुनपूरा गाउं के मेला टान पहुचा जुलूस निकलने की सूचना पूरे छेतर में आग की तरह फैल गई एवं खुसी का महोल हो गया जुलूस निकलने की सूचना मिलते ही बलकागाउं परसासन महोदी गाउं पहुचकर पुरो की भाती हरकत में आगई महदी गाउं को पुलीस च्छावनी में तबदील कर वापसी जुलूस को पुना परसासन के द्वारा रोक दिया गया परसासन द्वारा वापसी जुलूस को रोके जाने के बाद जुलूस में सामिल लोग महदी उतकर्मिक मदबिद्याले के पास धरने पर बैठ गए जुलूस को वापस ले जाने के लिए पुलीस के द्वारा काफी मसकत की जा रही थी जुलूस में सामिल लोग कहना है कि जब बिना परसासन का ही हम लोग सांती पुरवक अस्ट्रमी का जुलूस निकाल लिए और किसी परकार का कोई अपरिये घटना नहीं घटी तो फिर परस परसासन द्वारा जुलूस रोके जाने के बाद महदी गाउं को पुलीस छावनी में तप दिल कर पुरू की भाती बैरिकेटिंग लगा दी गई जुलूस के समय दूसरे समूदाए कि लोगों का कोई बिरोद तो नहीं हुआ लेकिन जुलूस पार होने के बाद परसासन प फिर लगे बैरिकेटिंग के सामने पहुंच कर पहले बैरिकेटिंग को तोड़ दिया गया और पुलीस परसासन से पुछने लगे कि हम लोग जब इस रास्ते से आएं तो इसी रास्ते से ही ना जाएंगे उपस्तित सभी ग्रामिन कह रहे थे कि हम हिंदूस्तान में रहते हो जाएंगे उपस्तित कई महिलाएं या भी कह रही थी कि हम लोग अपने घर में छोटे-छोटे बच्चे को छोड़ कर आएं हैं ना जाने वह कैसे हाल में होंगे इसके बाद लगबग पांच से छे बजे ग्रामिन मोहदी गाउं के परवेशद्वार के पास बने बरिके लेडना इस्टाक किया ततपस्चात उग्र गरामिनों ने मोहदी बिद्धाले के सामने खड़े पुलीस परसासन के गाळियां सहीत अन गाळियों पर जमकर बरसे और तोड़ फोड शुरू कर दिया जिसके बाद बढ़का को अंचला धिकारी के चालक के भी चोटिल होने क की सूचना है के साथ ही लगभग साढ़े साथ बजे हजारी बाग स्पी अरवींद कुमार सिंग अपने दलबल के साथ पहुच कर मोर्चा समहलते हुए पूरा लाठी चार्ज कर दिया जिसमें चारों और सनाटा पसर गया और मोर्चा समहलते ही सभी गरामिन वहां से 9211 हो का इस्थि वहा तनाव पूरन है